नमस्कार नियूस फोर नेशन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हुरचा शर्मा शुशान सिंग राजपुत के मौत को लेकर पूरा देश सकते में है सोशल मीडिया पर सिर्फ इस बात की चर्चा हो रही है कि आखर क्या वज़व रही होगी कि सुशान सिंग राजपुत ने ऐसे सुसाइट कर लिया अब इसको लेकर बॉलेबुट सेलिप्स की बात की जाए या फिर आम जनता की हर लोग सोशल मीडिया पर सिर्फ यहीं बाते कर रहे हैं कि बॉलेबुट का जो काला सच है वो कही न कहीं सामने आ गया है इसके साथ कई लोग जो फिलिंग अपने अंदर रखे हैं उसको शेर कर रहे हैं सुशान सिंग राजपुत से जुड़ी मेमोरी को भी शेर कर रहे हैं और इसी बीच अब सुशान सिंग राजपुत की बहन श्वेता सिंग कृती का एक ओपन लेटर सामने आया है उन्होंने फेस्बुक पर सुशान सिंग राजपुत को लेकर एक ओपन लेटर लिखा है क्या कुछ लिखा है उन्होंने आपको बताते हैं श्वेता सिंग ने लिखा है कि मुझे मालूम है तुम दर्द से गुजर रहे थे और तुम एक फाइटर थे उन्होंने लिखा है कि काश मैं तुम्हारा सारा दर्द ले सकती और खुशियां दे सकती शुता ने आगे लिखा है मेरा बेबी, मेरा बाबु, मेरा बच्या अब हमारे साथ शारीरिक रूप से मौजूद नहीं है मुझे पता है कि तुम बहुत दर्द में थे, मुझे पता है कि तुम एक फाइटर थे और बहादूरी से लड़ भी रहे थे सौरी मेरा सोना, सौरी तुम्हे इतने दर्द से गुजरना पड़ा अगर मैं मेरे बस में होता तो तुम्हारा सारा दर्द ले लेती और तुम्हें अपनी खुशियां दे लेती तुम्हारी टिम्टिमाती आखों ने दुनिया को सिखाया कि कैसे सपने देखें तुम्हारी मासूम मुस्कान ने तुम्हारे दिल की सच्ची पवित्रता को जाहिर किया जहां भी मेरा बेबी हो खुश रहे तुम्हें हर कोई प्यार करता है और हमेशा तुम्हें बिना शर्त प्यार किया जाएगा उन्होंने अपने लेटर में आगे लिखा है अपने करीवी लोगों को सलाह भी दिया है उन्होंने लिखा है मेरे प्रियो मुझे पता है यह मुश्किल समय है लेकिन जब भी तुम्हारे पास कोई विकल्प हो तो नफरत के बजाए हमेशा प्यार क्रोथ के उपर दया और करुणा को चुनना स्वार्थ से उपर उठकर नी स्वार्थ भाव को अपनाना अपने आपको दूसरों को और सभी को माफ कर देना हर कोई अपनी लड़ाई लड़ रहा है अपने लिए दूसरों के लिए और सभी के प्रती दयावान बनिये किसी भी कीमत पर अपने दिल को बंद मत कर किजिए आपको पता दे कि शुशान सुंग राजपूत ने 14 जून को फासी का फंदा लगा लिया था और उनकी मौत के बाद पूरा देश सदमे में है सब जगह इस बात की चर्चा हो रही है क्या कर किन वजहों से सुशान सिंग राजपूत इतने मजबूर हो गये कि उन्होंने मौत को गले लगा दिया सुशान सिंग राजपुत टेलिवीजन से उन्होंने शुरुआत की थी उसके बाद टीवी की दुनिया में वो पॉपुलर हुए बॉलेबुड में भी उन्होंने एक से बढ़के एक फिल्में दी तो उनकी हर फिल्मों के लिए डेब्यू का अवर्ड मिलता है लेकिन सुशान सिंग राजपुत ने एक से बढ़के एक फिल्में की ऐसी ऐसी फिल्में की जिसमें साफ तोर पे उनकी अभिनयों को देखा गया और ऐसे वक्त पर भी उन्हें अवर्ड नहीं दिया गया तो ऐसी कई चीजें हैं जो सामने आई हर जिससे लगता है कि सुशान सिंग राजपुत बॉलेबुट से तंग आ गये थे उन्हें बॉलेबुट की दुनिया रास नहीं आ रही थी और शायद यहीं वज़ो है कि उन्होंने मजबूरन सुसाइट किया देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे यह नियूस फोनेशन नमस्कार